मैं आपके साथ चर्च की गतुशीलता की वास्तविक्दाई साजा करना चाहता अब इसके बारे में सोचें क्योंकि यह सफल चर्चों और सफल पास्टर और असफल पास्टर से सम्मंदित हैं जिस पर हमने अभी अभी चर्चा किया था 90 प्रतिशत लोग मित्रों के माध्यम से विश्वास में आते हैं हमें यह सुनिश्चित करने के लिए प्रसिक्षन कारेक्रमों की आवशक्ता है कि लोग जाने कि उनके दोस्तों को अपने विश्वास की बारे में कैसे समझाना है गहर इसायों के लिए विशेस आयोजन की आवशक्ता है हम उन्हें ब्रिज इवेंट कहते हैं एक घाटी के पार जाने के बारे में सोचें मैं एक चर्च को जानता हूँ जिसने अपने सदस्यों पर शोध किया और पाया कि उनमें एकल अविवावक माता पिता का प्रतिशत बहुत अधिक था और इसलिए उन्होंने एकल माता पिता को यह जानने में मदद करने के लिए कारेक्रम रखा कि वे अपने बच्चों का पालन पोशन कैसे करें और जब घर में केवल एक ही माता या पिता हो तो अपने बच्चों का पालन पोशन कैसे करें और फिर उन्होंने बिग्यापन के माध्यम से यह जानकारी दिया कि एक समिनार होने वाला है या निश्रुलक था या चर्च की कोई विशेस बैठक नहीं थी लेकिन वे इसका उप्योग उन एकल माता पिता के साथ संबंद और दोस्ती बनाने के लिए करते हैं और उन्होंने कहा कि हम आपके मदद करने के लिए यहाँ हैं हम यहाँ आपके मित्र बनने के लिए हैं और फिर उन ब्रिज कारेक्रोंवों पर अनुवर्ती चर्चा होनी चाहिए और यही इस चर्च ने किया उन्होंने यह सुनिशित किया कि उस समिनार में भाग लेने वाले सबी लोगों को यह मालूम हो की मदद मांगने के लिए चर्च में किसी से कैसे संपर्क करना है और मुझे लगता है कि हम कहा हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है चोटे समूह लोगों को चर्च में लाने का सबसे अच्छा तरीका है क्योंकि चोटे समूह में हम लोगों को जान सकते हैं बड़े समूह में हम लोगों को नहीं जान सकते, किसी ने कहा है कि हम किसी चर्च में एक समय में 50-60 से अधिक लोगों को नहीं जान सकते और फिर हमें नए धर्मांतरित लोगों के लिए नई चर्च, सेवाओं, नए प्रकार के संगीत, नई डेमोग्राफी के बारे में सोचने की आवशक्ता है उधारन के लिए यदि चर्च में अधिकांश लोग 20 वर्ष के हैं, तो हमें सेवा निवरिती और 80 वर्ष होने के बारे में बात करने की आवशक्ता नहीं है हमें यह जानना होगा कि चर्च में अधिकांश लोग किस उमर के हैं अब मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, मेरा एक मित्र है जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था वह पेरू के लीमा में रहता है और वह एक मिशनरी है वह एक बार संयुक्त राज अमेरिका वापस आया और कहा उन्होंने अमेरिका में बदलाव देखा है और वह सुसमचार प्रचार की छे चरण के बारे में बात करता है मुझे लगता है कि यह किसी भी देश के लिए उप्यूक्त हो सकता है आप विचार कर सकते हैं सबसे पहले वह कहता है कि हम दोस्त बनाते है फिर दूसरी बात हम उस दोस्त के साथ समय बिताते हैं ताकि हमारी दोस्ती बन जाए हम उस दोस्त के साथ बाते करते हैं, हम किसी गतिवीधी में शामिल होते हैं या किसी एतलेटिक कारेक्रम को देखने जाते हैं और तीसरा हम मितरता को उस गहराई में ले जाते हैं जहां हम जीवन के क्यों के प्रशनों के बारे में बात कर सकते हैं और मित्र पूछ सकते हैं कि आप इश्यो में विश्वास क्यों करते हैं और उस बिंदु पर हम उस व्यक्ति को मसी में विश्वास करने के लिए अगवाई करते हैं पांचवा चरण यह है कि हम उन्हें सिश्यता में बढ़ाते हैं हम उन्हें विश्वास में बढ़ाते हैं और छठा चरण यह है कि वे इस प्रक्रिया को दोहराना शुरू करते हैं और मुझे लगता है कि यह बहुत माइने रखता है बिल हाइबल्स शिकागो शेतर में एक बहुत सफल पास्टर हुआ करते थे मैंने उन्हें पास्टरों के एक समू के सामने एक प्रस्तूती देते हुए सुना और उन्होंने नेत्रितों के बारे में पांच मैं मानता हूँ वाक्यों की बात की नमबर एक मैं मानता हूँ चर्च दुनिया में सबसे गहन नेत्रितों संपन्र संस्थान है चर्च पूरी तरह से परवकारी या अन्या केंद्रित है चर्च मेरे बारे में नहीं है चर्च का उद्देश्य मेरी और ध्यान आकर्षन करना नहीं है चर्च का उद्देश्य अन्या लोगों को उनके विश्वास के पत पर चलने के लिए प्रोचसाहित करना है चाहे वे कहीं भी हो और बिल ने उस दिन कहा चर्च कॉर्पोरेट जगत से अधिक प्रेड़ना की मांग करता है और मुझे लगता है कि यह सच है क्योंकि पास्टरों को यह सुनिश्चित करने की आवशक्ता है कि हम ध्यान पूर्वक कार्य कर रहे हैं और परमेश्वर को श्रेय दे रहे हैं ना कि खुद को दूसरी बात उन्होंने कहा मैं आत्मिक नेत्रित्व को मानता हूँ नेत्रित्व एक आत्मिक वर्दान है प्रित पौलूस सपष्ट रूप से इसके बारे में बात करता है और बिल ने कहा हमें स्विकार करना होगा कि यह कुछ के पास है और कुछ के पास नहीं हर किसी के वर्दानों का मिश्रन एक जैसा नहीं होता है किसी को नेत्रित्व का वर्दान दिया जाता है, किसी को सहायता का वर्दान दिया जाता है, किसी को प्रशासन का वर्दान दिया जाता है और हम दूसरे व्यक्ति के वर्दान से इर्शा नहीं करते, हम स्वयम को जानने के लिए या यह जानने के लिए समय निकालते हैं, कि हमारी तोड़ा क्या है? और बिल ने आगे कहा कि लोग महसूस करते हैं, देखते हैं और समर्पित हो जाते हैं, और वे इसके बारे में बात करते हैं, इसे विजन कास्टिंग कहा जाता है, वो कह रहे हैं कि जिस व्यक्ति के पास नेतरित्व का वर्दान है, उसके पास दुरदर्शिते का वर्दान है वे उस दर्शन के बारे में बात करने में सक्षम है, वे उसके द्वारा पकड़ लिये गए हैं, वे इसके बारे में बात करना चाहते हैं क्योंकि यह सब उन पर हावी होता है. नमबर तीन, मैं मानता हूं कि अधिकांस चर्च अंजाने में नेत्रितों के वर्दान को कमजोर कर देते हैं, अक्सर जिनके पास सिक्षन या उपदेश देने का वर्दान होता है, उनके पास नेत्रितों का वर्दान नहीं होता है, और इसलिए वे नेत्रितों के वर्दान को जैसा कि प्रेरित पॉलूस ने रोमियो अध्याय बारा में समझाया था, समझाने के बजाए वे इस पर बात करते हैं। नमबर चार, मैं मानता हूँ कि अधिकांश लोग किसी के द्वारा नेत्रित्व किये जाना पसंद करते हैं। उन्होंने ये पास्टरों की विशाय में कहा, हम लोगों का नेत्रित्व न करने का जोखिम नहीं उठा सकते। याद करें, कुछ समय पहले मैंने आपसे एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बात की थी, जो तीस वर्षों की सिवकाई में था, जिस दवरान दो चर्च की मृत्य हो गए और एक अन्या चर्च ने उसे छोड़ कर जाने को कहा, वह एक अद्बुत सिक्षक, अद्बुत उपदेशक थे, लेकिन जब मैंने उसे बोलते हुए सुना, तो उसने बाइबल से जो कहा, उससे मुझे अपने विश्वास में चुनावती मिली, लेकिन वह नेत्रित्व नहीं कर सकता था। और इसलिए हमें यह समझने के आवश्यक्ता है कि यदि हमारे पास नेत्रित्व का वरदान नहीं है, तो हमें नेत्रित्व की स्थिती में रखे जाने के बारे में सावधान रहना होगा, क्योंकि हमें नहीं पता होगा कि ये क्या करना है, हम नहीं जान पाएंगे कि कैसे चर्च को आगे ले जाना है नमबर पाँच, मैं मानता हूँ कि चर्च दुनिया की आशा है, इस पर मैं बिल से सहमत हूँ मैं डॉक्टर हावर्ड हेंडिक्स के पास जाना चाहता हूँ जिनकी अम रित्ती हो चुकी है वे टेकसस के डैलस थियोलोजिकल सेमिनरी में प्रोफेसर थे डॉक्टर हेंडिक्स ने नेत्रित्व के दस गुनों के बारे में बात की थी मैं सिर्फ चार का जिकर करना चाहता हूँ तीसरा बिंदू है आत्मग्यान मैंने ये शब्द पहले भी कहा है इसे यहां कह रहा हूँ कक्षा खतम होने से पहले मैं इसे फिर से कहूंगा डॉक्टर हेंडिक्स कहते हैं अगवे अपनी ताकत जानते हैं वे अपनी कमजोरियां जानते हैं वे अपनी सीमाई जानते हैं वे अपनी ताकत से नेतरित्व करते हैं और वे कर्मचारी होते हैं अर्थात वे अन्यल लोगों को उनकी जरूरतों में मदद करने के लिए लाते हैं और मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता अच्छे अगवें के पास स्वयम का ग्यान होता है अच्छे अगवें स्वयम को जानते हैं अच्छे अगवें जानते हैं कि वे जो कर रहे हैं वे अच्छा है वे अच्छा करते हैं और वे जानते हैं कि उन्हें कहां बढ़ने की आवशकता है और कहां उन्हें सुधार की आवशकता है यदि आप तीन और विंदूओं पर जाएं तो डॉक्टर हेंट्रिक्स कहते हैं शक्तिशाली अगूओं में एक व्यक्तिगत आकर्शन होता है लोग अगूओं का अनुसरन करना पसंद करते है मेरे साथ एक पल के लिए सोचे जब हम किसी से मिलते हैं तो आम तवर पर हमारे पास यह बताने की समझ होती है कि वे हमारे उप्योग करना चाहते हैं या नहीं या वे हमें प्रोटसाहित करना चाहते हैं और मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि हमारे चर्चों के लोगों में हमारे बारे में यह समझ है कि क्या हम उन्हें आगे बढ़ाना चाहते हैं क्या हम उनके बरदानों का अधिक्तम उप्योग करने के लिए प्रोचाहित करना चाहते हैं या क्या हम उनका उप्योग केवल अपने उद्देश्य के लिए करना चाहते हैं और यदि हम केवल अन्य लोगों का उप्योग करना चाहते हैं तो ऐसे में व्यक्तिकत आकर्षन नहीं हो सकता है और लोग हमसे दूर चले जाते हैं। अगला बिंदू, डॉक्टर हेंडिक्स का कहना है कि मजबूत अगवों के पारसपरिक संबन्द मजबूत होते हैं। डॉक्टर हेंडिक्स का कहना है कि सिवकाई में असफल होने वाले अधिकान्स व्यक्ति पारसपरिक कौशल की कमी की कारण असफल होते हैं, योग्यता या ग्यान की कमी की कारण नहीं, कुछ साल पहले यहां संयुक्त राज अमेरिका में एक सेमिनरी था जिसमें 10 वरसों तक स असनातकों के साथ एक सर्वेक्षन किया गया, और अधिकान्स विद्यार्थियों ने कहा, आपने मुझे बाइबल सिखाए, आपने मुझे इश्वर विज्ञान शास्तर पढ़ाया, आपने मुझे चर्च का इतिहास पढ़ाया, आपने मुझे नेत्रित्व करना नहीं ये बिना कि इस सिवकाई में कैसे शामिल होना है, नेत्रित्व नहीं कर सकते, और फिर अंत में डॉक्टर हेंडिक्स का कहना है कि अगवा जानते हैं कि अनुयाई कैसे बनना है, उनका कहना है कि अगवा इतने अच्छी तरह से अनुसरन करते हैं कि उन्हें आम तोर पर ने अगवाई करना आता है मैं यहां बहुत अधिक समय नहीं बिताना चाहता लेकिन मैं आपको इसका परिचाय देना चाहता हूँ एक प्रशनावली है जिसे मैंने और कुछ अन्य लोगों ने चर्च को लोगों को सेवकाई में शामिल करने में मदद करने के लिए विक्सित किया था बरिष्ट पास्टर नहीं, प्रमुक पास्टर नहीं बलकि वे लोग जो चर्च में सेवकाई में शामिल होंगे और आप इसे अपने समय पर पढ़ सकते हैं लेकिन मुझे प्रशनों को जल्दी से पढ़ने दीजिए हमारा पहला प्रशन है, आप इसाई कैसे बने दूसरा, क्या आपको विश्वास की सिध्धानतों को सिखाया गया है तीसरा, क्या आपको किसी ने आत्मिक रूप से बढ़ने के बारे सिखाया है चौथा, आप वरतामान में किस नेत्रितों शम्ता में सेवा करते हैं जब हम किसी को शामिल कर रहे हैं, तो हमें यह जानना होगा कि क्या वे अभी सेवा कर रहे हैं और क्या यह उनके लिए एक संतुष्टी दायक सेवकाई है या नहीं माच्वा, कौन से संसाधन सहायता इस पत पर आपकी प्रभावशालिता को अधिक्तम करेगा या हम आपको बढ़ने में कैसे मदद कर सकते हैं और छठा, क्या आपका परिवार और घरेलू महोल आपको प्रत्साहित करता है मैं आपको इस पर गौर करने के लिए प्रत्साहित करता हूँ या कई अलग-अलग जगहों पर मददगार हो सकता है मैं आपको इसे पढ़ने, इसका अध्यन करने और इसे बदलने, इसे अपना बनाने के लिए प्रत्साहित करता हूँ ताकि आप इसे चर्च में सेवकाई के लिए लोगों को शामिल करते समय इसका उप्योग कर सकें हम विविन्न प्रकार के इसाई सैक्षनिक और सुसमचारिय संसाधनों के साथ समकालिन इसाई समुदाई की सेवा करने के लिए कठोर परिश्रम करते हैं तीवी सेमिनरी का डेटाबेस देखने के लिए कृपिया www.tvseminary.com पर जाएं